सभी को नमस्कार मैं डॉक्टर जितेनर पांडे उतरखंड मुक्त विश्व दियाला से आज हम चट्चा करेंगे डारेक्ट मेमोरी एक्सेस की जैसा की हम जानते हैं की मैगनेटिक डिस्क और मेन मेमोरी ये फास्ट प्रोसेसिंग डिवाइस है और अगर हम प्रोग्राम इन्पुट आउट्पुट मोड और इंटरप इनिशेटिटिग मोड की बात करें तो इसमें पेरिफेरल डिवाइस और मेमोरी के बीच में जो डिटा ट्रांसफर होता है वो वाया CPU के होता है अब क्योंकि मेमोरी और मेगनेटिक डिस्क जैसे फास्ट ट्रांसफर डिवाइस की प्रोसेसिंग स्पीड बहुत फास्ट होती है तो CPU की स्पीड अपने आप में एक लिमिटेशन पैदा करती है फास्ट डिटा ट्रांसफर के तो अगर हम किसी भी तरीके से इस डिटा ट्रांसफर के बीच में से CPU का रोल खतम कर दें या रिमूव कर दें और जो पेरिफेरल डिवाइस है वो डारेकली मेमोरी बस को इस टेकनीक में जो CPU है वो डेटा ट्रांसफर को इनिशेट तो जरूर करता है लेकिन डेटा ट्रांसफर इनिशेट होने के बाद जब डेटा ट्रांसफर हो रहा होता है CPU का कोई भी रोल नहीं होता और वो ज़्यादा तर टाइम आइडल रहता है और उसका कोई भी कंट्र जो है वो DMA controller के पास चला जाता है जो कि उसे manage करता है input-output device जो कि fast input-output device है और memory के बीच में direct CPU को इस transfer के बीच में idle state में भेजने के बहुत सारे तरीके हैं जिसमें बहुत ज़्यादा लोगप्री तरीका है कि जिसमें special control signal की मदद से microprocessor की जो buses हैं उनको disable कर दिया जाता है अगर आप screen पर ये चित्र देख पा रहे हैं तो इसमें दो signal है BR that is bus request और BGU is bus grant इन दोनों control signal की मदद से हम CPU को जो buses का control है उसे relinquish या फिर छोडने के लिए request करते हैं जब भी DMA controller ये bus request signal को CPU को भेजता है यानि कि जब ये BR signal high state में होता है CPU जीजबी instruction को execute कर रहा होता है उसे terminate करता है और ये जो buses हैं इनको high impedance state में भेज़ देता है यानि कि अब इन buses का कोई significance नहीं हुआ ये open circuit बन गया और उसके बाद CPU bus grant signal को high कर देता है जो कि signal है DMA controller के लिए कि अब CPU की सारे जो buses हैं वो high impedance state में चले गई हैं इसके बाद जिस DMA controller ने bus request भेजी थी वो इन buses को अब control कर सकता है memory में data transfer करने के लिए memory में या memory से data transfer करने के लिए fast rate पे और इस data transfer में CPU की अब कोई भूमिका नहीं रहती और जब data transfer कंप्लीट हो जाता है जो DMA controller है ये bus request signal को disable कर देता है तो उसके बाद CPU bus grant signal को disable कर देता है और इस जो buses हैं यहाँ पे इनका control वापिस ले लेता है और उसके बाद जिस operation को उसने terminate किया था उसे वापस process करने लग जाता है जिस समय DMA controller के पास buses का control रहता है तो वो direct memory से communicate कर सकता है तो दो तरीके हैं एक है bus transfer दूसरा है cycle stealing transfer bus transfer में पूरा block एकसां transfer होता है और cycle stealing में सिर्फ byte by byte data transfer होता है जब हम bus transfer method यूज करते हैं तो जो पूरा data है वो पूरे block by block transfer होता है और एक बार जब control DMA controller के पास आ जाता है bus इसका तो जितना data है पूरा block में transfer हो जाता है और उसके बाद दुबारा CPU को control दे दिया जाता है वापस buss का दूसरा method है cycle stealing transfer जिसमें जो data है वो byte by byte transfer होता है इसमें जब भी DMA controller request भेजता है CPU के पास buss का control लेने के लिए तो CPU अपने जो operations है उसको कुछ समय के लिए delay कर देता है और जो buss का control है वो वापस वो DMA controller को दे देता है फिर DMA controller उन buss का control लेके memory में एक byte data transfer करता है और वापस फिर control CPU को दे देता है इस तरीके से CPU अपना जो operation उसे terminate नहीं करता कुछ शन के लिए delay कर देता है और उस शनों में जो DMA controller है वो एक byte data transfer कर देता है और उसके बाद दुबारा control दे देता है CPU को ताकि वो जो अपना काम करा था दुबारा करे और फिर कुछ देर बाद CPU को DMA controller request भेजता है दुबारा से उसको bus request grant होती है और जो bus इसका control मिल जाता है फिर वो एक cycle को steel करके उसमें एक byte of data transmit करता है और वापस control CPU को दे देता है अगर हम DMA controller की बात करें तो एक तरह से ये interface ही है लेकिन इसमें interface के अलावा कुछ extra registers present होते हैं DMA controller भी एक तरह से interface का काम करता है CPU और input output के बीच में इसमें interface के अलावा normal interface circuit के अलावा एक address register होता है एक word count register होता है और एक control register होता है और इसके अलावा कुछ set of address lines भी होती हैं और address register और address line की ये मार्थियम से ये DMA controller memory से directly communicate कर पाता है word count register का काम है कि कितने word transfer होने है उसका हिसाब ये रखता है और DMA controller के निदेशन में input output device और memory की बीच में direct data का आदान प्रदान हो सकता है इसक्रीन में ये DMA controller का block diagram दिखाया गया है ये unit CPU से data bus और control line की माध्यम से direct communicate कर सकती है इन में से किसी भी register को CPU इस DMA select और register select line के माध्यम से select कर सकता है ये दो signals है DMA select और register select दो bits है दो bit के combination से आप चार registers को uniquely identify कर सकते हो तो इन bit के combination के हिसाब से इन bit को use करके DMA select और register select को use करते हुए CPU इन किसी भी address को जो यहां दरशाए रहे हैं DMA controller में इनको access कर सकता है इसके अलावा यहां पे आपको read और write lines भी दिख रहे हैं जब ये bus grant signal 0 होता है तो CPU data bus के through इन register को read या write कर सकता है इन में जब ये bus grant signal low होता है यानि 0 होता है तो CPU इस data bus की मदद से इन registers में read या write कर सकता है और जब ये bus grant signal 1 होता है तब CPU जो इन buses का जो अपना control होता है वो relinquish कर लेता है यानि छोड़ देता है और DMA controller जो है वो memory से directly interact कर सकता है using this address bus buffer और address line के थूँ तो उसको address register में memory की जिस location में उसे read या write करना है उसका address यहां specify करना है और address bus के थूँ memory से direct communicate कर सकता है और read और write signal का इस्तमाल करता है read operation या write operation के लिए यहां पे इस DMA controller में तीन register दिखाए गए है address register, word count register और control register memory के जिस address को access करना है वो address address register के through address register में वो address store कर दिया जाता है और memory की इस location को access कर लिया जाता है और वो address bit यह address bus buffer के through address bus में चली जाती है जो word count register है तो जितने words आपको transfer करने है वो value यहां लिख दी जाती है मान लिजे आपको 20 words transfer करने है तो यहां 20 लिख दिया जाएगा और हर एक instruction को data को transfer करने के बाद यह value decrement होती रहेगी और इसको internally इसको check करते रहता है CPU कि इसकी value कब 0 हो रही है तो जब इसकी value 0 हो जाएगी इसका मतलब जितने भी words transfer करने थे वो memory में transfer हो चुके हैं या फिर memory से वो words input output device में display करने थे या transfer करने थे तो वो words transfer हो चुके हैं और जो यह control register है यह mode of transfer specify करता है कि read operation होना है कि write operation होना है तो जितने भी यह registers हैं यह तीनो DMA controller के इनको CPU interface register की तरह ही access कर सकता है तो यह DMA transfer होता कैसे है सबसे पहले जो CPU है वो DMA को initialize करता है उसके बाद जो DMA है वो input output device से memory में data transfer करता है और तब तक करता रहता है जब तक पूरा block transfer ना हो जाए तो आईए अब देखते हैं कि यह CPU DMA को किस तरह से initialize करता है सबसे पहले CPU database का इस्तमाल करते हुए DMA को जो memory block का starting address है उसका address specify करता है चहां से data या तो read करना है या फिर write करना है उसके बाद word count register को set करता है जिसमें कि वो बताता है कि कितने words transfer करने हैं फिर transfer mode को set करता है यानि कि वो बताता है कि जो memory में read करना है कि memory में write करना है और उसके पशात जो DMA जो data है उसे transfer करना है start कर देता है without the intervention of CPU तो जब पूरा block transfer हो जाएगा तो word count register zero हो जाएगा तो CPU इस register को access करके इसकी value check करता रहता है जब ही zero हो गया तो वो stop कर देता है और जैसे ही इसके अलावा जो DMA controller है वो एक interrupt के माधियम से end of transfer का signal देता है CPU क्यों जैसे कि आप यहाँ इस block diagram में देख रहे है यहाँ एक interrupt signal भी है यह interrupt signal जब यह word count register zero हो जाता है यानि कि पूरा block of data transmit हो जाता है तो interrupt signal के माधियम से CPU को interrupt करता है और जैसे ही CPU को interrupt करता है तो जो bus grant signal हो लोग हो जाता है और CPU bus grant signal को लोग कर देता है और जो buses हैं उनका जो control है अपने हाथों में ले लेता है screen में जो चित्र दिखाया गया है इसमें दर्शाया गया है कि DMN controller की position CPU और जो main memory है उसके बीच में कहां पहर होती है CPU जिस तरीके से के interface को address bus और data bus के माधियम से access करता है वैसे ही DMN controller को भी access कर सकता है इस address और data bus की मदद से तो जब भी इस DMN controller से CPU को communicate करना है तो उसका address यहां पर इस address bus में डालेगा जब भी DMN controller continuously इस address line को monitor करता है और जब भी यह देखता है कि इस address bus में उसका address है वो यह DS और RS signal को enable कर देता है जब enable करेगा तो यह जो DMN unit है DMN controller है यह access किया जा सकता है यह enable हो गया तो यह method सेम है जैसे कि CPU interface को access करता है data bus के through CPU DMN को initialize कर सकता है और जैसे ही DMN को start control command मिलता है वो input output peripheral और memory के बीच में data transfer को initiate कर देता है जब भी input output device DMN request भेजता है DMN controller को DMN controller bus request signal भेजता है CPU को जो कि CPU के लिए signal है कि अब उसे इस buses का control चाहिए आप अपनी जो buses है उनको relinquish कर दीजिए यानि कि उनका control अब DMN को दे दीजिए उसके बाद जो DMN है अपना जो address register में current value को address register की current value को address bus में डालता है और read या write signal को initiate कर देता है और जिस input output device ने DMN request भेज़े थी उसे DMN acknowledgement signal भेज़ देता है अगर आप इस block diagram को देखें तो यहाँ पर जो read और write line है DMN controller की यह bidirectional है और यह किस direction में work करेंगी यह depend करता है bus grant signal के status पर जब यह bus grant signal 0 होता है तो यह input line की तरह read और write line input line की तरह use होती है और इनको use करता है CPU DMN controller में जो registers हैं उनको access करने के लिए और जब यह bus grant signal 1 होता है तो यह read write signal output line की तरह use होती है जिने DMN controller use करता है direct memory access को access करने के लिए या उससे communicate करने के लिए जब input output peripheral device को DMN acknowledgement signal मिल जाता है तो यह जो data bus है इसमें data को place कर देता है अगर वो memory में write operation करना चाहता है और अगर वो memory read operation है तो जो यहाँ पर data bus है उसके content को receive कर लेता है तो DMN controller read or write operation को control करता है और memory का वो address specify करता है जहाँ पर read or write operation होना है उसके बाद जो input output peripheral device है वो memory से direct communicate करता है और CPU का अब कोई भी role नहीं रहता और CPU momentarily transfer करने के बाद address register increment होता है और word count register decrement होता है और DMA word count register को बार बार चेक करता रहता है और अगर word count register zero नहीं होता तो वो फिर check करता है peripheral devices जो DMA request का signal आ रहा है उसका status चेक करता है और जो बहुत high speed devices हैं उसमें जैसे ही एक word transfer होता है दुबारा वो signal अपने आप high हो जाता है DMA request का signal और उसके बाद दूसरा word transfer होता है फिर उसके बाद address register increment होता है word count register decrement होता है और फिर उसका status चेक किया जाता है फिर DMA controller input output device जो है उसका request status चेक करता है वो दुबारा अगर बहुत high speed device है तो दुबारा चुके हैं कि अगर high speed device है तो वहाँ पर bus transfer होगा यानि पुरा block transfer हो जाएगा अगर बहुत slow device उसके साथ attached है तो cycle is stealing होगी तो उसमें क्या होगा एक word transfer होगा उसके बाद दुबारा DMA request की line चेक करेगा वो और जो low speed जो device है उसमें बहुत जल्दी दुबारा वो signal नहीं initiate होता तो उसमें क्या होता है फिर DMA जो है interrupt के माध्यम से CPU को interrupt करता है जो busses का control है वो CPU के पास वापिस चला जाता है CPU दुबारा अपना काम करना शुरू कर देता है और दुबारा जब input output device को next word transfer करना होता है दुबारा request भेजता है दुबारा फिर CPU को bus request भेजी जाती है फिर वो अपनी जो busses है उनको relinquish करता है और bus grant करता है और फिर उसके बाद DMA controller acknowledgement signal भेजता है input output device को input output device फिर दुबारा दूसरा word transfer करते हैं यह है cycle stealing जो slow devices में use होता है और जैसे ही word count register अगर zero हो जाए उसके बाद DMA कोई भी transfer को stop कर देता है और जो bus request थी उसे remove कर देता है उसके साथ साथ इस interrupt signal के माध्यम से CPU को interrupt भी कर देता है जब CPU को यह interrupt मिलता है वो word count register को check करता है और अगर word count register की value zero है तो इसका मतलब सारा का सारा word जो है वो transfer हो चुका है memory में तो हमने इस lecture बे देखा कि किस प्रकार एक DMA काम करता है धन्यवाद